आरम, मैं मिताली राज हूँ। सद्गुरु जी, मैं इसकी सच्चाई जानना चाहती हूँ कि हर दिन अपने खिलाफ उभरने वाले राय को नज़रअंदाज करने की क्षमता हम कैसे पा सकते हैं।
Namaskaram, Mitali. I hear that you
मैंने सुना है कि आप गेंद को बहुत तेज मारती हैं। बस गेंद को मारती रहें और हर किसी की राय बदल जाएगी।
<laughs> People have their opinion.
हर चीज के बारे में लोगों की अपनी राय होती है, मगर आपको या किसी को भी इससे फर्क क्यों पड़ना चाहिए? दूसरों की राय हमारे लिए केवल तभी मायने रखेगी जब हम जो कर रहे हैं हम उसके बारे में स्पष्ट नहीं हैं। तो दूसरों की राय से लड़ने की कोशिश करने की बजाय हमें ये स्पष्टता लाने की कोशिश करनी चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं और जो कर रहे हैं उसे क्यों कर रहे हैं। अगर ये स्पष्टता हमारे अंदर आ जाए तो दूसरों की राय मायने नहीं रखेगी। मगर क्या लोग हमारे बारे में राय नहीं बनाएँगे? बनाएँगे। उन्हें राय बनाने का हक है। ये कुछ ऐसा है।
ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲೊಂದು ಮನೆ ಮಾಡಿ ಮೃಗಗಳಿಗಂಜಿದಂತೆ, ಸಂತೆಯಲ್ಲೊಂದು ಮನೆ ಮಾಡಿ ಶಬ್ದಗಂಜಿದಂತೆ, ಊರಲ್ಲೊಂದು ಮನೆ ಮಾಡಿ ಮಾತಿಗಂಜಿದಂತೆ. What?
इसका मतलब है कि आपने पहाड़ और जंगल में घर बनाया और अब आप जानवरों से डरते हैं। आपको वहाँ नहीं होना चाहिए। आपने बाजार के बीचों बीच घर बनाया और आप वहाँ के शोरगुल से डर रहे हैं। आपके लिए वो सही जगह नहीं है। आप समाज में रहते हैं और दूसरे लोग क्या कहते हैं उससे डरते हैं। नहीं, ये सामाजिक जीवन का हिस्सा है। कोई कुछ ना कुछ कहता ही रहेगा। आजकल सोशल मीडिया के साथ ये बढ़ चढ़कर दिखता है, मगर लोग हमेशा से राय रखते रहे हैं। एक समय था जब आपको सिर्फ दो, तीन या पाँच लोगों की राय से लड़ना पड़ता था। आज आपको पचास लाख लोगों की राय से लड़ना पड़ता है, क्योंकि वो सभी अपनी राय जता रहे हैं। इसमें कोई बुराई नहीं है, वो जो चाहे कह सकते हैं। मगर सबसे महत्वपूर्ण चीज है अपने जीवन में पूरी स्पष्टता लाना कि हम क्या कर रहे हैं और जो कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। अगर ये हमारे सामने स्पष्ट होगा तो राय आती रहेंगी और बदलते रहेंगी। आप बस गेंद को अच्छी तरह मारें, आप देखेंगे कि हर किसी की राय बदल जाएगी।